अंबाला से भारतीय जनता पार्टी के सांसद रतनलाल कटारिया का निधन हो गया है और अब उनके आखिरी सफर की तैयारी है। न्यूज रूम से हमारे आउटपुट हेड कमल कौशिक हमारे साथ बने हुए हैं। कमल का रुख करें यहाँ पर तमाम बातचीत के लिए। कमल, ऐसा बहुत कम होता है कि कोई ऐसा सियासतदान हो, कोई ऐसा नेता नेता हो जो न सिर्फ अपने पार्टी आलाकमान के दिल में एक खास जगह रखता हो, एक खास मकाम रखता हो, बल्कि अपने सियासी मुखालिफ, अपने राजनीतिक विरोधियों के दिल में भी उसका उतना ही बड़ा मकाम हो। उनमें से एक होते थे रतनलाल कटारिया साहब। 40 साल के करीब उनका बड़ा सियासी सफर रहा है और इस दौरान उन्होंने उरूज देखा है, उन्होंने कामयाबी का आसमान देखा है। जमीन से शुरू होकर आसमान तक पहुंचे रतन लाल कटारिया साहब। यानी कमल, ये कहना गलत नहीं होगा कि भारतीय जनता पार्टी ने वाकई अपना एक अनमोल रतन आज खो दिया है। जैसे जैसे वक्त गुजरेगा इस नुकसान का अंदाजा और ज्यादा गहराई से होगा। कमल,
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर मुमताज और उनके जो विरोधी हैं उन तक आपने भी बात की कि ऐसा व्यवहार उनका था कि आज उनके व्यक्तित्व को याद कर सभी ये कह रहे हैं कि वो स्तब्ध हैं। इसमें कुमारी सेलजा का भी नाम शामिल है। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कुमारी सेलजा कांग्रेस की हैं और यहाँ तक कि उन्होंने अंबाला से लोकसभा का चुनाव लड़ा है। हालांकि उन्होंने रतनलाल कटारिया को हराया था और रतनलाल कटारिया ने भी एक बार हराकर बदला लिया था। ये राजनीतिक बदले की भावना हो सकती है, लेकिन अगर व्यवहार की बात हो, अगर आप किसी के राजनीतिक जीवन से इतर होकर बात करें तो उसमें रतनलाल कटारिया को खुद प्रदेश अध्यक्ष रही हैं कांग्रेस की कुमारी सेलजा, कांग्रेस की महासचिव है मौजूदा, उन्होंने भी कहा कि वो स्तब्ध हैं और उनका जो व्यवहार है उनको याद कर आज भी उन्हें याद किया जा रहा है। और कुमारी सेलजा ने इसलिए उनको याद कर ट्वीट किया है कि वो खुद हैरान है कि अचानक ये खबर आई तो उनको भी आज लग रहा है कि एक हमने वाकई में अनमोल रतन खो दिया है। बेशक वो बीजेपी के थे, लेकिन उनका जो व्यवहार था वो ऐसा था कि उसको आज सभी याद कर उनको श्रद्धांजलि देते नजर आ रहे हैं। इसलिए मैंने एक उदाहरण कुमारी सेलजा का दिया जो राजनीतिक जीवन में उनकी विरोधी रही है और साथ ही प्रदेश अध्यक्ष हैं कांग्रेस के मौजूदा, वो पहुंचे हैं।
हम्म।
अभी ये खबर मिल पाई है, उदयभान श्रद्धांजलि देने खुद पहुंचे हैं। इससे भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि राजनीतिक जो विरोधी हैं वो भी आज उन्हें कितना याद कर रहे हैं। इसके अलावा जो अधिकारी हैं, हरियाणा के मुख्य सचिव हैं, वो भी पहुंचे हैं, डीजीपी पहुंचे हैं हरियाणा पुलिस के। इसके अलावा और भी जो बड़े अधिकारी हैं वो भी श्रद्धांजलि देने के लिए पहुंचे हैं, सीआईडी के चीफ पहुंचे हैं यहाँ पर। तो इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है मुमताज की जिसका हम बात और जिक्र कर रहे हैं, उसका कितना बड़ा महत्व है कि रतनलाल कटारिया को इसलिए आज सभी याद कर रहे हैं। कुछ ही देर बाद अंतिम संस्कार होगा, अंत्येष्टि होगी, पंचतत्व में विलीन हो जाएंगे रतनलाल कटारिया, लेकिन हमेशा याद रखे जाएंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गुड बुक्स में उनका भी नाम शामिल है, पूर्व केंद्रीय मंत्री, और जब उनके पास केंद्रीय मंत्रालय का जिम्मा था तब भी उनका व्यवहार ऐसा ही था जैसा पहले था, एक आम कार्यकर्ता होने के नाते।
हम्म।
आज मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी उनके व्यवहार की बात करते थे, इसलिए शब्द का इस्तेमाल इसलिए बार बार कर रहा हूं। किसी भी इंसान का व्यवहार बहुत मैटर करता है। आप बेशक कामयाबी के शिखर पर पहुंच जाए मुमताज, लेकिन आपका व्यवहार और आपका काम हमेशा याद किया जाता है, और दोनों में इनका नाम बड़ा था, इसलिए रतनलाल कटारिया एक रतन कहे जाते थे बीजेपी के।
जी। जी। हम्म। हम्म।
इसलिए हम कह रहे हैं कि आज वो रतन खो दिया है बीजेपी ने।
हम्म।
बाकी बीजेपी के नेता यहाँ पर जो पहुंचे अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, सभी ने अपनी यादों को साझा किया है।
जी। कम, कमल, रतनलाल कटारिया की शख्सियत के बहुत सारे पहलुओं पर सुबह से अब तक लगातार बातचीत हुई है, लगातार जिक्र हुआ है।
और जी
उनके चाहे विरोधी हों, चाहे उनकी पार्टी के नेता हों, उनके साथी हों, उनके कंटेम्प्रेरी हों, तबने सबने बहुत तफसील से बताया रतनलाल कटारिया साहब के। लेकिन एक और चीज है जो उन्हें बहुत खास बताती है, उनकी पूरी जिंदगी को काबिल मिसाल बना दिया है कमल उनके सियासी करियर ने। यानी कि आप में अगर मादा हो, आप में हुनर हो, आप मेहनत करना, जद्दोजहद करना जानते हो, तो अगर आप आखिरी पंक्ति के भी शख्स हैं तो आप मास लीडर बन सकते हैं।
बिल्कुल, ये एक एग्जाम्पल है हमारे सामने और सीखना चाहिए ऐसे व्यक्तित्व से, ऐसे शख्सियत से कि अगर आपको कामयाबी चाहिए किसी भी फील्ड में, आप चाहे नेता हो, अभिनेता हो या फिर आम कहीं पर भी कंपनी में काम करने वाले व्यक्ति हो, आप किसी के भी जीवन से सीख सकते हैं, कामयाबी तक पहुंच सकते हैं। आपने बिल्कुल ठीक कहा है, एक आम कार्यकर्ता थे बीजेपी के, और आप सोचिए मुमताज की एक पार्टी का जहां आधार किसी राज्य में ना हो, बेस ना हो, और उस पार्टी ने जब इतने साल तक मेहनत की हो तो उसमें उनके कार्यकर्ताओं का बहुत बड़ा हाथ रहता है। इसमें कोई भी इनकार नहीं किया जा सकता, कोई कर भी नहीं सकता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यही तो बात कही है कि बीजेपी को एक मजबूती देने का प्रयास हरियाणा में अगर किन्हीं नेताओं ने किया है तो उनमें रतनलाल कटारिया का नाम शामिल है। बीजेपी के साथ रहे और आरएसएस के इतने ज़्यादा जुड़ाव उनका महसूस होता था, कितने सालों से वो आरएसएस से जुड़े रहे और वहां भी अपनी उन्होंने भूमिका निभाई। फिर जब बीजेपी का उदय हुआ, जनसंघ का उदय हुआ था, उसके बाद इस पार्टी से भी जुड़े और यहाँ तक कि विधायक भी रहे, काम करता रहे, बोर्ड के चेयरमैन रहे। वहाँ तक उन्होंने अपना जो जीवन है वो पूरे कामयाबी के साथ और पूरी मेहनत के साथ जिया। कामयाबी की बाद में सोचते थे रतनलाल कटारिया, लेकिन पहले वो मेहनत करना जानते थे, संघर्ष करना जानते थे, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपने ठीक कहा कि उनका व्यक्तित्व ऐसा था कि उस सीख कोई भी ले सकता है और कामयाबी तक पहुंच सकता है, ये बात बिल्कुल सही है।
और अगर सियासी जिंदगी की बात करें कमल, उसमें भी उन्होंने काफी उतार चढ़ाव देखे हैं। ऐसा नहीं है कि आज जिस मकाम पर उनको दुनिया देख रही थी या प्रदेश के लोग देख रहे थे वो अचानक उन्हें हासिल हो गया था। उन्होंने बिल्कुल जीरो से शुरुआत करके यहाँ तक का सफर तय किया था। और जाहिर बात है कमल, उसमें उन्होंने जद्दोजहद भी देखी होगी, उसमें उन्होंने संघर्ष भी देखे होंगे। और जो एक खास चीज उन्हें सबसे अलग बनाती है वो ये कि उन्होंने कभी अपनी शनाख्त, अपनी पहचान को छोटा नहीं बताया था, या फिर उन्होंने बड़े फख्र से बताया था कि वो किस आ, मामूली से परिवार से ताल्लुक रखते हैं, और इसको उन्होंने अपनी ताकत बनाकर पेश किया था। कमल, ये चीज उन्हें बहुत अलग, बहुत आला बनाती है, बहुत ऊंचा बनाती है ये चीज उनको।
अभी सुनीता दुग्गल भी बोल रही थी और उससे पहले सुभाष बराला बोल रहे थे और पहले भी कई नेताओं ने प्रतिक्रिया जाहिर की है, क्योंकि मुमताज़ वो ज़्यादा नज़दीक से देख पाते हैं। अगर आप किसी परिवार से जुड़े हुए, किसी पार्टी से जुड़े हुए, वो ज़्यादा बेहतर तरीके से किसी का भी नेचर, किसी का भी बिहेवियर बता सकते हैं। मजाक करते थे, हंसी मजाक करते थे, कभी शिकन उनके चेहरे पर दिखाई नहीं देती थी। मुश्किलों से निकलने वाले इंसान थे, अपनी पार्टी को मुश्किलों से निकालने वाले इंसान थे। और बीजेपी का मैंने जिक्र किया, हरियाणा में बीजेपी आज कहाँ है और पहले कहाँ थी, ये किसी से छिपा नहीं है। ये उन नेताओं में शामिल थे जिन्होंने ग्राउंड लेवल पर काम किया है पार्टी के लिए। जब नरेंद्र मोदी की जिम्मेदारी हरियाणा के लिए थी तब भी वो पार्टी के साथ थे, तब भी उन्होंने भूमिका निभाई। इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें भूले कभी नहीं। जब उनकी कैबिनेट की बात आई, मंत्रिमंडल की बात आई, तो उन्हें लगा था कि उनको जगह देनी चाहिए। केंद्रीय मंत्री वो बने थे 2019 में, हमने देखा जल शक्ति मंत्रालय उनके पास था। उसके बाद बेशक कुछ फेरबदल हुए हों, लेकिन एक जिम्मेदारी उनके कंधों पर रखी गई थी। और आप सोचिए कि इतनी बार सांसद को इंसान बनता है, जनता उसे पसंद करती है, तो एक मास लीडर बनता है वो, और जनता की पसंद सबकी पसंद कही जाती है। लोकतंत्र में जनता ही सराखों पर बिठाती है, और ऐसा रतनलाल कटारिया के साथ भी था। ये बात बिल्कुल सही है, मैं सहमत हूँ आपकी बात से मुमताज़, कि जिस इंसान ने एक आम परिवार से निकलकर खास तरीके से अपनी जगह बनाई और फिर भी वो आम इंसान की तरह रहता हो, लोगों की बातों को सुनता हो, अपने कलीग्स की बातों को सुनता हो, जूनियर हो या सीनियर, पॉलिटिकल तरीके से हर तरह से अपने आप को एक ही तरह से रखता हो, अलग-अलग उनका नेचर नहीं दिखाई देता था।
जी।
अगर आप मीडिया कर्मियों की बात करें, जब भी उनसे अगर कोई प्रतिक्रिया ली जाती थी तब भी हंसी मजाक करते थे, किसी को मना नहीं करते थे और खुलकर अपनी बातें रखते थे।
हम्म। हम्म। जी।
विरोधियों को लेकर भी बहुत सहज तरीके से अपनी बातों को रखना उन्हें आता था और खुलकर भी बातें कहते थे, बेबाक थे वो अपने आप में और तथ्यों पर आधारित बातों को भी रखना उन्हें पसंद था।
जी।
और जब राजनीतिक निशाना साधने की बात होती थी तब भी उनके बयान सुर्खियों में रहते थे। तो ऑल ओवर देखा जाए मुमताज एक ऐसी शख्सियत थी जिन्हें हम कह सकते हैं कि वो कामयाब भी हुए, वो मिसाल भी बने, उदाहरण बने, और आज उन्हें अगर याद किया जा रहा है तो उनके कामयाबी के सफर को लेकर याद किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल, आपने आपने ठीक फरमाया कमल, बिल्कुल।
आज उनका अंतिम सफर अब जो चल पड़ा है।
और यही वजह है कि क्योंकि उनकी शख्सियत के, उनकी पर्सनालिटी के इतने अलग-अलग पहलू थे, उन पर जितनी चर्चाएं की जाएं वो कम पड़ रही है। कमल, आप।